Welcome back नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं और हमेशा की तरह हम बहुत ही मेहनत से दुनिया भर से दिलचस्प अजीब खबरें अब <laughs> जी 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 दुनिया भर का चक्कर लगा के और ख़ुद चकरा के आप लोगों के लिए दिलचस्प अजीब खबरें लेकर आते हैं, सर्च करते हैं कि हम कोई नई खबर हर रोज़ अपने नाजरीन हाजरीन से शेयर करें।
दुनिया भर का चक्कर लगा के, मैं चक्कर तो नहीं लगा लिया सुबह सुबह आपने कहीं?
और ताहिरा, आज मैं आपसे एक डेफिनेटली ये एक इंटरेस्टिंग खबर लेकर आया हूँ, लेकिन उससे पहले आप मुझे हमेशा इम्तिहान में डालती हैं, तो अब मैं आपको इम्तिहान में डालूंगा। मुझे हाँ जी, आज इनकी बारी है बिल्कुल।
ले भाई नाज़रीन, आज मेरी बारी है।
तो मुझे आप ये बताएं कि आपको पता है कि इंसान एक मिनट में कितनी दफ़ा सांस लेता है?
एक मिनट में कितना मैं सांस लेता है?
एक मिनट में। फिर मैं उससे आगे बढ़ूंगा ना।
अ, एक मिनट का टाइम स्टार्ट करके काउंट करना शुरू कर दूँ मेरे ख्याल है कि एक मिनट में कितनी दफ़ा हम सांस लेते हैं।
काउंट करना शुरू करें फिर आप कितनी दफ़ा सांस लेते हैं?
अ, मतलब बहुत दफ़ा।
Oh, very nice answer.
<laughs> बहुत ज़्यादा दफ़ा, इतनी ज़्यादा दफ़ा कि मैं काउंट भी नहीं कर सकती।
Very nice answer. Uh, very nice and very smart answer by Miss Tahira.
<laughs>
I really appreciate that. तो मैं ये आपको बताता चलूँ ताहिरा कि हम एक मिनट में एक एवरेज के अगर लगाई जाए जो कैलकुलेशंस हुई हैं, हम 16 मरतबा सांस लेते हैं एक मिनट में।
एक मिनट में।
और उसके साथ साथ अब मुझे आप ये बताएं कैलकुलेट करके मल्टीप्लाई करके, हमारी नॉर्मली जो नींद होती है रात की वो आठ घंटे की तो होती है ना, जो हमारे मेडिकल डॉक्टर्स कहते हैं कि आठ घंटे सोना बड़ा ज़रूरी है हेल्दी के लिए, हेल्थ के लिए और अच्छी नशोनुमा के लिए।
हम्म। बिल्कुल।
तो अब मुझे बताएं कि फिर एक रात की नींद में मल्टीप्लाई करके बताएं कि हम कितनी दफ़ा सांस लेते हैं।
ये होगा कोई more than six thousand.
More than six thousand, मतलब तो तुक्का लगा दिया, ठीक है, कोई फिगर तो बताएं कैसी बस।
मोर देन सिक्स थाउजेंड, बस ठीक है, अपने सुबह सुबह कैलकुलेशन करने बैठ।
नहीं नहीं, छः छः हज़ार से ज़्यादा तो फिर बहुत दफ़ा बीस हज़ार भी हो सकता है, पच्चीस हज़ार भी हो सकता है। चले ठीक है, कोई बात नहीं, हम सस्पेंस ज़्यादा क्रिएट नहीं करते। तो हम एक आठ घंटे की नींद में जो नॉर्मली हम रात को लेते हैं उसमें नाजरीन हम सात हज़ार छः सौ अस्सी दफ़ा सांस लेते हैं।
अच्छा।
जी, आठ घंटे की नींद में। इसी तरह से अगर आपने कैलकुलेट करना है कि हमने दिन में कितनी दफ़ा सांस लिया नॉर्मली, अगर एक नॉर्मल ह्यूमन बॉडी है तो इसको आप पर मिनट के हिसाब से मल्टीप्लाई कर लें। पर मिनट हम सोलह दफ़ा सांस लेते हैं, आठ घंटे की नींद में हम सात हज़ार छः सौ अस्सी मरतबा सांस लेते हैं।
मतलब कहीं अगर आपको कोई क्वेश्चन आ जाए तो आपको पता हो कि ज़ुबैर ने आपको मॉर्निंग शो में बताया था, तो आप जब तुक्के लगा रहे होते हैं ना तो कहीं ना कहीं आपके जहन में आएगा हाँ वो सात हज़ार कुछ करके एक फिगर था,
पता हो, जहन में होगा सात हज़ार कुछ करके फिगर था, तो ये फिगर वही वाला फिगर था जो जुबैर ने मॉर्निंग शो में बताया था और आपने सुना था।
बताया था।
तो हमारी अगली खबर क्या है ताहिरा दिलचस्प जी?
अगली खबर है जी, अ, बड़ी एक इंटरेस्टिंग सी खबर है कि बहुत से लोगों को शौक़ होता है, बड़े डिफरेंट डिफरेंट से लोगों को शौक़ होता है।
हम्म,
कुछ लोगों को कलेक्शन का, जैसे मैं बचपन बचपन से अब तक मेरी कोशिश होती है कि मैं कहीं भी जाऊँ तो मैं डिफरेंट किस्म के स्टोन्स कलेक्ट करती हूँ, घूमने फिरने जाऊँ तो वहाँ से पत्थर उठा लेती हूँ ना, अपने अपने शौक़ होते हैं।
बिल्कुल। अच्छा,
आपको क्या शौक़ है?
डिफरेंट सा एक शौक जो एक होता है, यूनिक शौक।
मुझे मुझे बिल्कुल बिल्कुल यूनिक जो शौक़ है आ, बहुत सारे तो मेरे वैसे शौक़ हैं लेकिन अगर आप ये पत्थर कलेक्शंस की बात कर रही हैं तो इस तरह का मुझे एक शौक़ था बचपन में जो कि अब नहीं है लेकिन बचपन में था सिक्के जमा करने का।
अच्छा, सिक्के जमा करने का।
सिक्के जमा करने का पुराने सिक्के जमा करने का शौक़ था मुझे।
अच्छा वैसे अच्छा कोइंसिडेंस है क्योंकि मेरे पास जो खबर है वो भी इसी से मिलती जुलती है कि सौ सा, साल से भी ज़्यादा पुराने सिक्के, यानी एक ऐसा शख्स था जिसको मुख्तलिफ़ तरह के मुख्तलिफ़ अदवार के मुख्तलिफ़ जगहों से सिक्के कलेक्ट करने का शौक़ था।
हम्म। हम्म।
तो इसी तरह उसके पास बीस हज़ार सिक्के थे और सौ साल पुराने ये सिक्के हैं।
अच्छा।
और इस शख्स की जब एक एक सदी पहले इस शख्स की डेथ हो गई तो उसका उसने ये वसीयत की कि एक साल पूरा एक सदी ये सिक्के, हाँ पूरी सदी ये सिक्के मौजूद रहे, यानी सौ साल, उसके बाद मेरे मरने के सौ साल के बाद इन सिक्कों को नीलामी के लिए पेश किया जाए।
मतलब एक सदी पुराने। अच्छा। सौ साल बाद।
ये उसकी एक वसीयत थी ना।
मतलब उसने सौ सौ साल पहले उसने वसीयत की कि सौ साल बाद इसको नीलाम किया जाए।
हाँ बिल्कुल।
वाह
डेनमार्क का ये एक शहरी था जिसकी ये, ये ख्वाहिश थी और उसके जो सारे अब उसकी फैमिली आगे जो बख़ाल पोते कहा जाए, पोते पोतियाँ या व्हाटएवर जो भी उसके फैमिली मेम्बर्स थे, उन्होंने उसकी वसीयत को पूरा किया।
हम्म।
और इस साल ख़ज़ां में उसके जो बीस हज़ार सिक्के थे उनको नीलामी के लिए पेश किया जाएगा, डिफरेंट तरह के जो सिक्के थे। और ये लॉर्ड्स एमल ब्रॉन डेयरी का कारोबार करता था और शौक़ का जिसे कहते हैं कोई मोल नहीं, तो उसने वो बीस हज़ार सिक्के जमा किए अपनी ज़िंदगी में। और उसके बाद जो उसकी वसीयत थी कि सौ साल पूरे हो जाएँ, अब उसको फौत हुए हुए सौ साल हो चुके हैं, एक सदी हो चुकी है।
हम्म।
तो इस साल ख़ज़ां में उसके सिक्कों को नीलामी के लिए एक जो है वो नीलाम घर में पेश किया जाएगा। तो अगर आप भी डेनमार्क के रिहायशी हैं और आप जाना चाहते हैं, बिल्कुल
तो आ, पेश पेश किया जाएगा ताहिरा इसकी कोई होगी कोई सौ साल के बाद वो सिक्कों की क्या अमाउंट बनेगी? कोई अंदाज़ा है आपको?
ये तो जाके वो उन, उनकी खूबसूरती को देखते हुए उनको जब जब लोग जाके देखेंगे, नीलामी के लिए पेश किया जाएगा तभी पता चलेगा। तो बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि आप लोगों को शौक़ होता है जाके देखने का ऐसी चीज़ों, तो डेनमार्क के शहरी अगर चाहते हैं कि इस तरह से जाके एक्सप्लोर करें इतने पुराने सिक्कों को, अपने अपने शौक़ होते हैं, तो आप ज़रूर जाके देखिएगा।
वैसे मेरे हिसाब से वैसे मेरे हिसाब से ये मिलियन ऑफ पाउंड्स में इसकी नीलामी होगी मेरे ख्याल से क्योंकि सौ साल पुरानी चीज़ है।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही होगा। ये I think so कि कोई पचास साठ मिलियन पाउंड की अमाउंट ये अमाउंट ज़रूर होगी।
हाँ ज़रूर होगी मेरा ख्याल से।
इतनी पुरानी और यूनिक चीज़ें, आपको पता है कि यूनिक चीज़ों की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है।
यूनिक चीज़ें।
तो जी हाँ बिल्कुल,
तो जनाब अब हमने आ, ये था हमारा आज का सेगमेंट और अब आपने हमें कमेंट करके कहाँ बताना है ये हम हमेशा की तरह आपको बताते हैं कि हमारा ट्विटर अकाउंट है PSCA Safe Cities और हमारा फेसबुक अकाउंट है Punjab Safe Cities. कोई भी आपने राय देनी हो कोई भी चेंजेस चाहिए हो कोई तस्हीह करनी हो करेक्शन करनी हो हम क्या बेहतर कर सकते हैं ये चीज़ें बतानी हो तो आप हमें यहाँ जी सुनाए हैं।
क्योंकि आज हमने आपको कमेंट भी आपके सुना है, आपके कमेंट हमारे लिए बहुत कीमती हैं।
बहुत कीमती हैं, बहुत ही ज़्यादा कीमती हैं, वैल्यूएबल हैं। तो आपने हमें कमेंट करके बताना है। ये था हमारा आज का मॉर्निंग शो। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट मॉर्निंग शो में नई खबरों के साथ और एक नए मूड के साथ। तब तक के लिए मुझे और ताहिरा को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह हाफ़िज़।